Hello friends, welcome back to Jyoti food and blog. Friends, आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ mutton kabab की रेसिपी। आप लोग को यदि मेरे ये mutton kabab की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर करिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह से अच्छी अच्छी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी मैं लाती ही रहती हूँ। तो चलिए अब हम देर नहीं करते हैं और रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो mutton kabab बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका एक जो गरम मसाला है वो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ गरम मसाले लिए हैं खड़े हुए, इनको हम मिक्सी में डालकर इसका एक पाउडर बना लेंगे और उस पाउडर को हम फिर जो कबाब है उसमें यूज़ करेंगे। जब भी आप कबाब बनाएं तो हमेशा फ्रेश गरम मसाले का ही यूज़ करिएगा, इससे जो कबाब का टेस्ट होता है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। तो ये देखिए मैंने ये गरम मसाला तैयार कर लिया है। अब इसको रख देते हैं हम साइड में और फिर चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है मटन कीमा और मटन कीमा को मैंने मिक्सी में एक बार अच्छी तरह से चला लिया था, जिससे जो कीमा है ना एकदम सॉफ्ट हो जाता है। और अब हम करेंगे इसका मैरिनेशन। तो मैरिनेशन में सबसे पहले आपको डालना है नमक, देन उसके बाद हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर और फिर डालेंगे हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट। देन उसके बाद थोड़ा सा हम डालेंगे लेमन जूस और लेमन जूस डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक अनियन। तो जो अनियन है इसको मैंने किस लिया था और उसका जो पानी है वो निकाल दिया था। आप चाहें तो इसमें फ्राइड अनियन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देन उसके बाद अब हम इसमें थोड़ी सी चीज़ें और ऐड करेंगे। तो अब हमें इसमें ऐड करना है एक चम्मच करीब गरम मसाला, जो हमने फ्रेश गरम मसाला पीस के रखा था वही गरम मसाला आपको इसमें यूज़ करना है। देन इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़े से पुदीना, थोड़े से स्प्रिंग अनियन और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे धनिया। धनिया डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च। देन उसके बाद एक चम्मच हम डालेंगे इसमें रेड चिली पाउडर और उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये रोस्टेड चना पाउडर है। आ, ये आप इसमें कभी भी बेसन का यूज़ मत करिएगा। यदि आप इसमें बेसन का यूज़ करते हैं तो बेसन का जो स्वाद है वो आ जाता है। तो हमेशा जो रोस्टेड चने होते हैं ना उसको मिक्सी में चला के उसका पाउडर का इसमें यूज़ करना है। देन उसके बाद हमने इसमें डाला है एक अंडा और अंडा डालने के बाद इसको आपको अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स कर देना है। और अब हम इस कीमे में डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी और कसूरी मेथी डालने के बाद इसे हमें कीमे में अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। देन उसके बाद अब इस कीमे को हमें फ्रिज में रखना है कम से कम आधे घंटे के लिए। तो यहाँ आधे घंटे करीब हो चुके थे। तो अब हमें आधे घंटे के बाद सबसे पहले आपको जो microwave है उसको लगाना होगा प्रीहीट पे। तो यहाँ पर आपको microwave में सबसे पहले तो रखना है लोअर रैक, देन उसके बाद आपको जो microwave है उसका जो मोड है वो सेट करना है। तो ये एलजी का microwave है। एलजी के microwave में जो रोड, जो गोल वाली बटन देख रहे हैं इसको घुमाते हैं तो यहाँ से जो मोड होते हैं वो आ जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे सेट किया है convection mode. Convection mode set करने के बाद आपको कन्वेक्शन की जो डिग्री है वो सेट करनी पड़ती है। तो यहाँ पर आपको सेट करना है 200 डिग्री। इसी रोटेटेड वाली जो बटन है इसी से आपकी डिग्री सेट होती है। तो इससे हमने यहाँ पर सेट किया 200 डिग्री। अब हमें स्टार्ट की बटन को दो बार टैप करना है। स्टार्ट की बटन को जब हम दो बार टैप करते हैं तो जो हमारा microwave है ऑटोमेटिक प्रीहीट पे चला जाता है। जब प्रीहीट हो जाता है microwave तो एक बीप की साउंड आती है। लेकिन यदि आपके microwave में इस तरह से ऑटोमेटिक सिस्टम नहीं है तो आप अपने microwave को 10 मिनट के लिए प्रीहीट पे लगा दीजिएगा। तो जब तक microwave प्रीहीट होता है हम यहाँ पर कबाब बना लेते हैं। तो ये हमारा रहा कीमा जिसको मैंने फ्रिज से निकाल दिया था। अब हमें लेना है एक बेकिंग ट्रे और बेकिंग ट्रे में नीचे लगाना है थोड़ा सा घी। जब भी आप कबाब बनाएं तो उसमें घी का ही यूज़ करें, इससे जो कबाब का जो फ्लेवर होता है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि उसमें घी की एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आती है जो कि खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब हमें बनाने हैं कबाब। तो मैं यहाँ पर गोल गोल कबाब बना रही हूँ। आप चाहें तो इसके जो seekh kabab हैं उस तरह से बना सकते हैं, इसके जो लंबे लंबे कबाब हैं आप वैसे बना सकते हैं, आप इनका कोई भी शेप रख सकते हैं। मैं इनके जो गोल वाले कबाब बना रही हूँ तो सबसे पहले आपको इस तरह से राउंड करना है, देन उसके बाद आपको इस तरह से इसको दबाना है। आपको इस तरह से थोड़ा सा चपटा ज़रूर कर देना है क्योंकि ये जब हम बेक करते हैं तो ये फूल जाते हैं। तो आप इनको गोल गोल मत करिए, नहीं तो ये फट जाएंगे। आप इनको इस तरह से गोल करके थोड़ा सा इस तरह से प्रेस करेंगे तो ये बेक होने पर अच्छी तरह से गोल गोल फूल जाते हैं। तो इसी तरह से आपको सारे कबाब हैं वो बना के तैयार कर लेने हैं। तो देखिए ये मैंने सारे जो कबाब हैं वो बना के तैयार कर लिए। अब मैंने थोड़ा-थोड़ा करके घी लिया है और इसके ऊपर मैं इस तरह से डाल रही हूँ। बस इतने ही घी में हमारे जो कबाब हैं वो बन के तैयार हो जाते हैं। और यहाँ पर जो हमारा microwave है वो भी प्रीहीट हो चुका था। तो अब चलिए चलते हैं, रखते हैं कबाब को। तो ये देखिए अभी यहाँ पर विंटर का सीज़न चल रहा है, तो जैसे ही मैंने घी डाला ना और थोड़ी ही देर में वो घी जम गया। तो ये ऊपर जो दिख रहा है वो घी है। अब हम करते हैं microwave का डोर बंद और अब हमें सिर्फ यहाँ पर टाइम लगाना है। तो आपको यहाँ पर जो टाइम है वो लगाना है 25 मिनट्स का। 25 मिनट्स में जो हमारे कबाब हैं बिल्कुल बनके तैयार हो जाते हैं। आपको इन कबाब को पलटने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि हम इन्हें बेक कर रहे हैं तो ये ऊपर से और नीचे से दोनों तरफ से अच्छी तरह से बेक हो जाते हैं। मेरे चैनल पर और बहुत सारी mutton kabab की रेसिपी हैं, MuttonSeekhKebab की रेसिपी है, काकोरी कबाब की रेसिपी है। तो यदि आप उन रेसिपी को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ज़रूर चेक करिएगा। सारी वीडियो के जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ।
तो यहाँ पर देखिए 25 मिनट्स हो चुके थे और हमारे जो कबाब हैं बिल्कुल बन के तैयार हो चुके हैं। ये देख सकते हैं आप, इनमें देखिए हमने कितना थोड़ा सा घी डाला था, लेकिन आप ये भी देखिए कितना सारा ऐसा लग रहा है कि हमने बहुत सारा घी डाला है। बस हमने शायद इसमें एक चम्मच करीब ही घी डाला और इतने ही घी में जो हमारे कबाब हैं बिल्कुल बन के तैयार हो चुके हैं। तो चलिए अब इन कबाब को हम निकाल लेते हैं और एक इनकी जो अच्छी सी एक प्लेटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो आप इन कबाब का कलर देखिए कितना प्यारा कलर आया है। यदि हम इसे गैस पे बनाते हैं तो हमें डीप फ्राई करना पड़ता है, तब ये काफ़ी ऑयल ये या जिसमें अगर घी में बनाते हैं तो वो घी भी काफ़ी सोख कर लेता है, लेकिन बस हमने तो इसे एक चम्मच घी में ही बनाया है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और मैंने इसे सर्व किया है सिर्फ चटनी के साथ, आप चाहें तो थोड़ी बहुत प्याज भी ले सकते हैं। तो I hope आप सब लोग को ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो। प्लीज़ यदि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करेगा। अब मिलती हूँ आप सब लोग से नेक्स्ट वीडियो पर।